आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार आशीष चंदर श्रिवास्तो पूरे जोस के साथ उतर चुके हैं अपने छेतर का विकास करना सडक नाली सीवर की समस्याओ का निराकड करने जैसे मुद्दो को लेकर जनता के बीच अपनी पैट बना रहे हैं पर हमारी प्राइम टीवी की टीम ने आशीष चंदर श्रिवास्तों से खास बात चीत की है 2022 का विदानसवा चुनाव सर पर आ चुका है जिसके चलते सभी धावेदारों नहीं अपनी कमर कसली है इस वाक हमारे साथ मद्द विदानसवा के बीएसपी के उमीदवार आशीष चंदर श्रिवास्तों हमारे साथ में मौजूद है किन मुद्दो को लेकर किया यहाँ पे जनता के बीच में उतरे हैं सीधे ही उनसे बात करेंगे तो आशीष जी यह बताएए कि आपके इन मुद्दो को लेकर जनता की बीच में आज अपनी पैट बना रहे हैं मैं आशीष चंदर श्रिवास्तों प्रत्यासी बाउजन समाज पार्टी लखनों मुद्दे यहां पर बेसिकली सबसे जादा यहां पर दिक्कत है रोडों की सीवर की नालियों की और उसके साथ साथ में जो यूवा शक्ती है यहां पर वो सब बिरोजगार है आज की डेट में तो इसकी बहुत दिक्कत है सीवर तो ऐसी समस्या है जिसको अगर पूरे लखनोंबंद में आप अगर घूमेंगे और देखेंगे तो सब आपको फुदी सब पता चल जाएगा हर जगे यहां लोग यहां पर खड़े हैं रवीदास नगर बालू अड़े पे तो यहां सब्सक्राइब के तक आलता है जुदुद सब्सक्राइब कि ऐसे नहीं भड़े करना जाएगा Жूद सर्फूच काहीं कर ऊष्थ disfrut यह सब सिर्फ कहने को है और कहीं पर कुछ नहीं और जो अन्न पाटियां हैं वो और सिरेफ़ कर रही है उननों ऐसा कोई काम है उसकी कि बियर कर थे कि उन्होंने सिर्ट हो करो शुर्ल؟ अभी और जब दस्तारिक को रिजल्ट आएगा उसके बाद देखा जाएगा कि किसकी जेबे भरी और किसकी खाली है दोजार साथ से बारा में जो विकास माननी भेहन जी ने हमारे यहां लखनोव को जो लखनोव बना दिया वह आज तक जो है माननी हमारी राजनाथ सिंग जी यह बन गया तो पार्क वगेरा जो बन गया इसका जो पैसात हो किसको मिलता है सरकार को ही मिल रहा है किसी और को नहीं मिल रहा है तो यह तो प्रदेश की जंदा को नों ने और सरकार को ही दिया है ना सरकार का रेवन्यू जनरेट हो रहा है और सिर्फ वादे करने से और तरकार ने दिया है बताएं हमको सिच्छक भरती है हमारे 2007-12 के कारकाल में हुई उसके बाद पुलिस भरती जो ही और बाकी जो भरतियां हो रही है में सब लोग देख रहे हैं कैसे हो रही यह पड़्चे आउट और पैसे लिए जा रहे और कैसे भड़ती हो रही है उसके अलावा और उन्हीं कॉन से अजेंड रहेंगे महीलाओं की सुरक्षा को लेकर के और किया रहें देखिए मैं 2007-4 का जो time पिरिंट अउस subject महिलाएं सब साथ में महिलाओं से आप खुद पूछिए यह चीज की क्या 2007-12 में आपकी सुरच्छा थी की नहीं थी उसके बाद 12-17 में क्या हाल था और 17-22 में क्या हाल था मानी हमारे मुखमंत्री जी कहते हैं कि हमने जो है महिला ससक्तिकरण को बहुत उपर किया रहे महिला ससक्तिकरण को उपर किया तो महिलाओं को लडाया क्यों नहीं लखनों में जो क्या कहते हैं आपकी सरोजनी नगर से मानी स्वाती सिंग जी मंत्री थी उन्ता टिकेट काट दियो तो महिला ससक्तिकरण की बात कहां से करते हैं भाजपास से यह पूछने वाला है कि आप कहां से महिला ससक्तिकरण की बात कर रहे हैं आखिर में चाहूंगी कि प्राइम टीवी के माध्यम से यहां पर क्या मैसेज देना चाहेंगे कि जनता जैसे साथ दे रही वैसे साथ देते रहे और मानी भेहन जी को पांची बार मंत्री बनाने का काम करें मत्य विदान सबा शेतर से उमीदवार आशीश चंत शिवास्तव हमारे साथ में मौझू थे जिनों ने विकास के मुद्दों पर बात की है उन्होंने कहा है कि यहां पर सड़क और पानी की समस्या है जिस पर उनका वि आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार जो पिविधान सबा चुनावा की तारीख के एलान के बाद सभी राजनेतिक पार्टियों में हलचल बढ़ गई है तो वहीं सभी दलों के प्रत्याशी भी चुनावी मैदान में जोरो शोरो से है और अपनी जीत का दावा कर रहे हैं इसी कड़ी में बहुचन समाज पार्टी के दो बार वधायक रहे शातीश वर्मा ने हमारी समवर्दाता विरेंद कुमार से खास बात चीत की है और अगामी विधान सबा चुनावा को लेकर विशे इस चर्चा की है अच्छा नहीं रहेगा इसलिए सरकार अगर आएगी तो इस बिवस्था को उस रूब में लागू किया जाएगा कि गववंस का भी संद्चन हो और जो किसान चानोनों को पालता है उसका भी संद्चन हो उसकी एखेत सर्द्चन के नाम पर खाली नहो जाएए शे हजार प्यादे कर इसको भरबाएं तो उनके लिए आप अपनी विदान सबा में क्या ऐसी योजनाय लाएंगे ताकि आपकी विदान सबा की जनता आपकी विदान सबा में डाम करें बocy die लोगों को नूजघार देते हैं अगर सरकार बनी तो ब्युस्ता की जाएगी और सरकार ने तो सारी योजनाएं ही खत्म कर दी सरकार कहती है कि सिल्फ डिपेंड हो जाओ क्वघा के ठेले कि प्डेंट के बटिंग सब्जी ओंके ठेले कि प्रिविद्या लगाओे रह ने हमारे हाँ ऐसी बेवस्था थी जहां यतनी गडूरत थी जातियां बटी नाई अगर 500 हो जाएंगे और दूसरे लोग 100 हो जाएंगे इसके बाल उकाटने जाएंगे जो जाती बेवस्था थी उसका इस तरीके से जो भी लोग काम करते थे तो आप इस सरकार ने ऐसा कर दि करके पूंजी वादी लोगों का जलत चड़ दे करके और उन से जो भी उनका संबंद होगा उसको लागू रखा है और ऐसे ही अगर रहा तो बीस साल के बाद इस देश के वह बहुता आ जाएगी जो पांच हेजार साइब क्योंकि लोग भूख से परिसान रहेंगे तो इसके के लिए जो जनाएं खास अपील जन्टा से अपनी कर दिजाएं आप चुने तो आखर क्यों की चुने में मलावा मृणव के विधान सभाव खबर यूपी के चंद ओली जुनपत के सतर्क के चहरी से जहां पर सदर्क के चहरी के सामने अधिवक्ताओं ने डिप्टी आरेमो अनिप कुमार स्रवास्तों के उपर मुकदमा दर्ज करने के लिए चक्का जाम किया जह एड़ोकेट जनमे सिंग ने बताया कि फरजी तरीके से डिप्टी आरेमो ने किसानों सहीत अधिवक्ताओं पर धान खरीत को लेकर मुकदमा दर्ज या डिप्टी आरेमो ने भी अधिवक्ताओं के साथ भदता की लेकिन पुलिस ने मुकदमा दर्ज नहीं किया है अधिवक्ताबाद में हैं और हम लोगा धान बेचने गए थे पिछले 29 दिसंबर 2021 को मंडी में जिस पर अनिमिर्ता हम लोग देख करके हम लोग ने उसका विरोध कि हमारे अधिवक्ता साथियों ने जो लोग गए थे उसके उपर फर्जी तरीके से डिप्टी आरेमों चंद अधिवक्ताबाई हमारे अधिवक्ताबाई हमारे किसान भी है इसके साथ अधिवक्ता भी मंडी में गए थे अनिमेता को वह अधिकारियों से सुझायों का काम किये, लेकिन वहां अधिकारियों का गयंगरन करता है, जनोंactor है कि आधिकारियों का इचीना जबटी भी कर लिए, लेकिन उस संदर में मुकदमा दर्ज किये कि एक तरफा क्यों थल्यादिकावों की तूपर, इस दर्ज न कि तरफ से दी गई जिसको असासन दिया कि दर्ज कि अभी तक लोग दर्ज नहीं कि देवरीय में विधासबा चुनाओं को लेकर काफी हल चल है नामांकन के चौथे दिन जला प्रिशासन ने प्राइम टीवी के खबर को संग्यान में लेते हुए यातायाद चालू कर दिया ह और बाधित को लेकर खबर चलाया है इसे प्रिशासन की तरफ से खबर को संग्यान में लेते हुए एक तरफ बैरिकेटिंग खोल दिया गया है जिसको लेकर लोगों को आने जाने में मदद मिल रही है कर दिया गया है और लोग आ जा रहा है तो इन फतेपूर के बगवेर कस्बे से लेकर कानपूर जाने वाली रोड का निर्माड पी डबलू डी की तरफ से लगबग एक साल पहले करवाया गया था इस रोड पर हेवी ट्राफिक ना होने के बावजूद रोड की हालत खराब हो गई है इस रोड पर जन प्रतिनिधी से लेकर अधिकारी तक गुजरते हैं लेकिन लोगों को ऐसी जरजर रोड दिखाई नहीं पड़ती है अभी तक गड़े मुक्त सड़क का जो धोल पीटा जा रहा था उसकी हकीकत सामने आई है इस रोड से गुजरने वाले वाहन भी खराब होते रहते है प्रदेश में विधानसभा चुनाओ की प्रक्रिया शुरू हो गई है वही सातवे चरण में सोनभद्र के चार विधानसभा सीट में चुनाओ होना है जिसके रहत मदान क्रामिकों को प्रशिक्षड का कारिकरम राजिकिये पॉलिटेक्टिक कॉलेज लोडी में प्रारम हुआ कारिकरम में जुराधिकारी टीके विपु ने पहुचकर प्रसिक्षड प्रक्रिया का जायजा लिया उन्होंने प्रसिक्षड प्राप्त कर रहे पीठा सीन अधिकारी और मदाता अधिकारियों से कहा कि वो प्रसिक्षड प्रक्रिया पूरी मन्योग के साथ समझे जिसके लिए निर्वाचन मद्दाता प्रक्रिया के दोरान किसी भी प्रकार की समस्या क्या सामना ना करना पड़े। की इसे भी किया है और यह नक फरवरी तक चलेगा और प्रतेक दिन हम दोवालियों में प्रफंपाली और क्यें नोग द आतेël हैं तृटिव्य बसेड़क कहला और लिएक दिन सबसे पहले में सुभेव जाया हूं तो यहां विदान सबाजी थियूरी है वह हम जोड़ेंगे फिर वीवि पैट को हम जोड़ेंगे किस से, 컨्टॉल यूनिट से तो यहीं पुरी तरीके से आया है तो इफ अरीदा बाद के सबसे बड़े सिविल ऐस्पताल बाथ्शाख्ञान में डॉक्टरों की बड़ी लापरवाई सामने आई है जानकारी मिली की प्रशाव पीड़ा के बाद लाज के लिए आई महिला के पेट में ओपरेशन के दौरान डॉक्टरों ने पट्टी छोड़ी ती लापरवाही के चलते महिला के पेट में पट्टी छोड़ी थी 31 जनौरी को महिला को ऑपरेशन हुआ था और आठ दिन बाद पेट में दर्द के चलते दोबारा चेक अप कराने आई महिला आई थी इस पूरे मामले में अस्पताल के प्यमों ने जाच के आदेश दे दिये और कड़ी कारवाई का आश्वासन दिया है कि अध्यार के टेश तारीक को तीस तारीक को तीस जनौर को एड्मिट हुए कब डिलेवरी हुई एक तीस के हुआ था बार बच के पांच मिनिट में रात में छोटा प्रेशन हुआ है उसमें ना करूआ कोच के उनको भूल से रह ग ठाल लगा कि पेट में और कॉटन यह कपड़ा चूट गया है कैसे पता लगा है यह लेटिंग ना तब हम देखें कॉड़ा सबाहर एतना था टाक यह सबहर आ रहा था है तो फिर अब क्या यहां पर अल्ट्रावट करा एक अब निकाल दिया है तो कैसे निकाल अधिया है क को दवाई भुभाई लिख दिया जाके एंको सही से करवाना तो और आज हो गया आज साथ-ज वे आज नो दिन तो इसको छेक करवाने लेका तो दिनन जक अंधर था यहा था कॉन साथ अंदर बताया इसने आज घे मेरे संग्यान में अभी आये रामले कि हम दुने जांच करे और इस जाच कर आते हैं और डॉक्टर द्वारा ही दवाई लिखवाएंगे जो एप्रोप्रेट दवाई है वो ही लिखवाएंगे कारवई बनती है तो क्या कुछ एक्षन भी हो सकता है ऐसे क्योंकि इस तरह किला परवाई हो दोह दिन होता है ऐसे गॉस्पिस नहीं छोड़ा जाना चाहिए बिल्कुल गलत है जो भी हुआ है बलिया में बोरिया विधान सबा से भाश्वा वधायक सुरेण सिंग के टिकेट कटने के बाद बगावती तेवर दिखाई दिखते वे निरदली चुनाव लड़ने का एलान किया है सुरेण सिंग ने कहा है कि टिकेट कटने के बाद सपा के लोगों ने कहा कि अखिलेश यादों के पास चल कर टिकेट मांगना पड़ेगा भाश्वा विधायक ने कहा कि मैं उस धर्ती का रहने वाला हूँ जहां याचना नहीं करते वह भाश्वा शीर्स को चुनावती देते हुए कहा कि ये धर्ती सुरेंदर की रोटी और धोती को पसंद करती है उसलिए पूझे लोगो आज आप समने संदेश देन आजी वानों को यह अए दिली वालो ध्यान से देखे लो चसमा अपना सुरेंदर सी के धोती और लंगोती को पसब करें अवैद बसो पर कारवाई करते वे उनके चालान काटे आटियो बभाग के इंस्पेक्टर ने बताये कि समय समय पर हम पूरे फरीदाबाद में अवैद बसो और ओवर्ड लोड़िड वाहनों पर कारवाई करते रहते हैं वैद बसो पर्मिशन के बगार किसी ऑथरीटी के अगर सवारियों को लेके जा रहे हैं तो वो इलीगल काम कर रहे हैं और ऐसी गाड़ियों के खिलाव सक्थ कारवाई की जा रही है वैया में 184 विधानसवा जगदीशपूर सपा प्रत्याशी विमलेश सरोज के निर्वाचन अधिकारी के सामने अपना नामांगन दाखिल किया सपा प्रत्याशी विमलेश सरोज के आगामी चुनाव में जीत का दावा भी किया है प्रेम जग्दीशपूर बिधान सबा की जनता ने मुझे दिया है वो प्रेम हमेशा हमारे आज इवन बरकरार रहेगा जनता के बीच में हम पूरा पढ़ बना चुके हैं और हम एक लोग प्रे नेत्री हुँ जग्दीशपूर बिधान सबा की जो जग्दीशपूर बिधान सबा का प्यार वासिरवाद मुझे मिलता रहेगा गउरकपूर गषी जग्दीशपूर बिधान सबात च्छेतर के प्रत्याशी विजवादूर यादों ने नामांकन कैट से निकलते वे विजय बहादूर यादों ने मीडिया कर्मियों से बात करते हुए बाते की उन्होंने कहा कि बीजुपी सरकार ने जाम और जल्माओं में निजात पाने के लिए कुछ नहीं किया और अब थाने और चौकियों की बतर स्थिती को ठीक कर लिया जाएगा आप भी सुनिए विज समाच के लिए समर्पित करती हैं तो विजय बहादूर की चुनोती क्या है विजय बहादूर के सामने आम जनता के कि शमर्शाओं की चुनोती है कि हम लोग सरकार बनानी जा रहे हैं और जो पांच साल में जिस प्रकार से भारती जनता पार्टी ने पूरे गोरकपुर में जल जमाओ की समस्या से निजात के लिए कोई काम नहीं किया जाम की समस्या से निजात के लिए कोई काम नहीं किया और धाने और चौकियों की जो बत्तर इस्तिति उस पर जनता ठगा हुआ महसूस की है उन सारे इस्तितियों को ठेक करके हम लोग गोरकपुर को बहतर बनाए आए यहां के नागरियों का भरोसा पुना जन्द प्रत्याशी विवेका नंद सिंग देवरिया से मीना देवी सलेमपूर से भारत कविनिस्ट मार्स पार्टी के सतीश कुमार ने नामांगन दाखिल किया रामपुर विधान सभा से कॉंग्रेस प्रत्याशी अंबर जहां ने बताया कि पार्टी ने मुझ पर भरोसा किया मजबूती के साथ काम कर रही है मुझे जन्ता का प्यार बिल रहा और इस बार कॉंग्रेस की सरकार बनने जा रही है मैलाओं के लिए अगर हम मैलाओं के लिए बे रोजगार जो है उनके लिए हम रोजगार ही देंगे मैलाओं के साथ हमको कदम से कदम मिला कर चलना है तो समस्याव को हल करना है उत्तरप्रदेश में विधान सभा चुनाव को लेकर अलीगड में पहले चरण में मददान है जिसको लेकर पुलिस और प्रशासन की टीम ने संयुक्त रूप से कड़े सुरक्षा प्रबंद किये दस फर्वरी को अलीगड जिले का साथ विधान सभा सीटों के लिए फोटिंग की जाएगी और इसी वज़ा से आज शाम को चुनावी प्रचार थम चुका है कलेक्टरेट सभागार में डीम और सस्पी ने संयुक्त रूप से प्रशवारता करतों बताया कि भैमुक्त मतदान कराना पुलिस प्रशासन की प्रात्मिकता है हमने सुनशुत किया है कि जादा से जादा लोग अपने प्रतिनिधी का चुनाव अधिक से अधिक मतदान कर सके है उसके सन्मंद में भी ब्रीफिंग किया गया है हम लोग एक कोशिश पूरा हमारे रहेगा 100% हम लोग एंशूर भी करेंगे कि इंसिडेंट फ्री एलेक्शन हो और दूसरा ट्रांस्परेंट माधियम क्लियर रहेगा वोटर को किसी तरीके का कोई भी दिकत नहीं होगा कोई भी जो वोटर है उस कॉंस्ट्यूंस में वो आ करके अपना वोट पोलिंग बूट में आके बिना कोई डर या कोई भी इसके अलावा जो कानुन विवस्ता के दिश्टिकत आपने विश्य सुख से पूछा है तो हमारी यूपी वन वन टू की गाड़ियां इसके अलावा हमारे सौसे ज़्यादा क्लस्टर मोबाइल्स भी बनी हैं हर थाने पर दो दो क्यूर्टी हम लोगों की रहेंगी और अत चोकी बार चल रहा है आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार